हेलो गाईज, वालकम अंद इस वीडियो गाईज, आज की वीडियो में मैं आपको ये पताने वाली हूँ कि अगर आपका चाप्टर एक घंटे के अंदर कम्प्लीट नहीं होता है या आपको बहुत अदर टाइम लगता है अपने चाप्टर को कम्प्लीट करने में तो आप उसको एक घंटे के अंदर कैसे कम्प्लीट कर सकते हो जिसे कि आपका टाइम बच जाए अपने और सब्जेक्ट के लिए और आपका स्लेबर स्पी जल्दी जल्दी कम्प्लीट हो सके तो गाइज इसके लिए मैं एक नई स्रीश शुरू करने वाली हूँ और अगर आपको मेरा इडिया अच्छा लगया तो प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बिताएगा उसके लब अगर आपको कमेंट नहीं करना तो at least लाइक तो करी दीजिए अगर आपको इससे हल्प मिलती है तो चलिए मैं शुरू करती हूँ अब जैसे कि मैंने कमेटी दाब में चार घंटे पहले एक पोस्ट आला था that how much time you takes to complete one chapter in biology तो biology में से कोई chapter complete करने में आप कितना time लेते हैं तो उसके लिए मेरे पास 6 कमेंट आए और उन 6 कमेंट्स में ये I don't know कौन है इन्होंने बताया one day तो अकॉर्णिंग तो मी कि आप लोग को जादा time लगता है अपना एक chapter complete करने में बिकोज इतना जादा lengthy नहीं है आपके chapters पर आप लोग जादा time ले रहे हो तो इस चीज का solution क्या है वो solution है मेरे पास तो guys इस वीडियो को पूरा last तक जरूर देखेगा युकि आपको पूरी वीडियो समझ में आगी तब ही आप समझ पाएंगे कि इस तरीके से आप एक घंटे के अंदर अपना chapter complete कर सकते हो तो उसके लिए देखो क्या करना है मैं एक नई सिरीज स्टार्ट कर रहे हूं और वो सिरीज ये होगी कि मैं आपको वीक में एक या दो बार ये आप मुझे बताएंगे कि आप कितनी बार चाते हैं एक बार या दो बार एक target हम लेके चलेंगे जिसे कि मैं सोच रही हूं हर Saturday को मैं आपको एक चाप्टर दोगी जिसे कि मा लेजे for example मैं दे रही हूं chemical coordination and integration उसमें मैं कुछ टार्गेट दोगी और आपको ये channel खोलना होगा साथ साथ और साथ साथ NCRT की book तो मैं उसमें आपको बताऊंगी commit community tab में ही यही पर मैं post करूँगी कि आपका टार्गेट क्या है 15 मनद दोगी जिसमें आपको 2 से 3 heading पढ़ने होगा जिसे कि hypothalmas complete करना होगा pituitary gland पढ़ने होगी इस तरीके से आपका एक target बनेगा और आप जल्दी से जल्दी अपने chapters को complete कर सकोगे ठीक है और एक chapter आपका within a 1 hour complete हो जाएगा अगर आपको मेरा idea अच्छा लग रहा है तो फ्लीज मुझे जरूर बताएगा comment करके और इसमें कुछ आप change चाहर हो तो वह मुझे जरूर बताएगा उसके लाबा मैं आप लोगों से कोश्न मुझे लादी हूँ कि आपको timing क्या चाहिए timing अगर मुझे जरूर comment करके बताएगा उसके लाबा मैं आप पर एक slot बना दूँगी जिससाब से timing मुझे लगेंगी तो आप मुझे बताना उसके लाबा मेरा पूरा प्लान क्या है सबसे पहले आप मेरा पूरा प्लान सुलीजे कि इसे मालीजे मैं Saturday को कर रहे हूं इस बार Saturday को शरीज स्टार्ट होगी मालीजे आपने शाम का आठ बजे का टाइम लिया है तो आठ बजे आपना फोन अन करेंगे NCRT करेंगे और फोन में खोलेंगे या चैनल उसको खोलने के बार आपको क्या करना है यहाँ पर मैं कमिल टाइम में बताऊंगी आपको कि कितने कितने आपको topics पढ़ने हैं कितने timing में तो वो topic आप complete करोगे वो target आप complete करोगे इसका मैं आपको next target दोगे और within a one hour आपका एक chapter complete भी हो जाएगा उसके लावा आपको जहां भी जो भी confusion होगा वो आप मुझे comment करके बताएंगे committee section में ही comment करेंगे आप और उसके बाद मैं उससे related और वो उस पूरे chapter को sum up करके बहुत अच्छे से समझा के with tracks और बहुत simple way में एक video upload कर दूँगी इससे कि आपको वो chapter आपका एक साथ पूरा का पूरा revise हो जाए तो इससे क्या होगा कि आपने chapter को एक घंटे के अंदर complete कर लोगे और उसके अलावा आपको एक अच्छी सी video मिल जाएक जिसमें आपको with tracks और बिल्कुर clear हो जाएगा so guys I hope कि आपको ये idea मेरा अच्छा लगा हो उसके अलावा मेरे channel पर बहुत सारी videos पड़ी हुई है जिसे की इसारी muscles वगेरा की bones की आप अनाट्मी पढ़ना चाहते हो तो आप चल्ड को subscribe कर सकते हो अगर आप नीट की बारे में पढ़ना चाहते हो तो भी आप चल्ड को subscribe कर दो और जो bell का notification देखता है उस पर click कर दो जिसी के आपके पास notification आजाए उसकी अलावा अगर आप e-book बाई करना चाहते हो तो आप e-book भी बाई कर सकते हो उसका description ने मैंने link दे रखा है और guys ये channel जो है ये आप ही लोगों के लिए बना हुआ है कि आप नीट का एकजाम जल्दी-जल्दी clear कर लो इस channel पर मैं वो नहीं पढ़ना चाहती जो मुझे पढ़ाना है मैं चाहते हैं आपको जो पढ़ना है मैं वो चीजें आपको पढ़ाऊं इसलिए मैं सोची हूँ कि आप जब एक घंटे के अंदर बाईलोजी का chapter chapter complete कर लोगे तो आपको और subject के लिए time मिल जाएगा जिसी कि इन्होंने सारे students मुझे बताया कि तीन दिन लगत करके जरूर बतायेगा और आंसा जरूर देजेगा जो मैने आंसर इस वीडियो के अंतर आपसे पूछे हैं उसके लाबा मैं comment section में भी बता दूँगी कि क्या क्या question मुझे आपसे पूछे हैं उसका आंसा जरूर देखे जाएगा till then take care bye bye thank you for watching